गुद मॉर्निंग इस्टुदेंट्स, हावर यू, I होब यूर फिट एन फाइन, सो, वन्स अगें वेलकम तो दर्शन पॉब्लिक स्कूल ओनलाइन क्लास, दॉ, यूर मेश टीचर, इन दिस वीडियो, क्लास, फॉर्थ मेश, नौ, ओपन यूर मेश बुक, और पैज नमबर 23, exercise 3, जो हमारी continue exercise चल रही है, exercise 3.1 and 3.2 हमने complete कर लिती, तो आज चलते हैं, next, exercise 3.3 पर, तो, फिप्ट डिजिट, एडिशन, अब फिप्ट डिजिट में हम किस प्रकार addition, यनि add करेंगे, फिप्ट डिजिट एडिशन is exactly same as 4 डिजिट एडिशन, if there is any carry takes over to the next place, अब 4 डिजिट की तरह हम 5 डिजिट में add करेंगे, तो किस प्रकार हम add करेंगे, कैसे arrange करेंगे, इसे तो आप सभी को पता है, बट एक question हम कर लेते हैं, यहाँ पर, कैसे हम add करेंगे देखिए, exercise हम लेते हैं, आप डाले, exercise 3.3, इसका question number first है हमारे पास, ध्यान से देखिए, find the sum, अब हमारे पास first question है, ध्यान से आप देखिए, 53,213, and 37,422, तो अब कैसे हम arrange करेंगे, ध्यान से देखिए, तो सबसे first, अब लिखिए, one से लिखिए, one, ten, hundred, thousand, और ten thousand, यहीं फिफ डिजिट है, तो ten thousand तक number है, तो हम सबसे पहले first digit देखिए, 53,000 तो 53,213, उसके बाद उसी के निच्छे second की डिजिट, 37,432, जैसे हमारा arrange हो चुका है, अब arrange होने एक बाद two line हम किचेंगे, और sign लगाएंगे, प्लेस का, जैसे हमने लगाया, अब हमारे पास यह arrange हो चुका है, arrange होने एक बाद हम क्या करें, add करेंगे, 3 और 2 को add करेंगे, तो 3 और 2 कितना होता है, 5, 2 और 1 कितना होता है, 6, sorry, 2 और 1 होता है, 3, 4 और 2, 6, 7 और 3 कितना होता है, 10, अब 10 यहीं टू डिजिट हो गई, अब 2 डिजिट है, तो हम 2 डिजिट डाइरेक्ट 10 नहीं लिख सकते हैं, अगर जैसे हमने 10 लिखा तो हमारा answer wrong हो जाएगा, तो हमें लिखना होई, right side की first डिजिट में कितना है, 0, तो 0 यहां लिखेंगे, और next wallet डिजिट पर हम क्या करेंगे, 1 carry लगाएंगे, उपर, तो 1 carry लगा देंगे हम, अब 5 और 3 कितना हो गया, 8 और एक carry का add कर दो, उसमें हो गया, 9, तो 90,635 हमारा क्या हो गया, answer हो गया, तो इसी प्रकार हम next one by one question add कर सकते हैं, और solve कर सकते हैं, तो यह exercise हमारी 3.3 आप कर सकते हैं, इसके question number one, आपको अपनी hw copy में complete करना है, 3.3 का question number one, आप hw copy में करेंगे, और question number two है, वो आपको अपनी book में ही complete करना है, ध्यान रखे, क्या बोल रहा हूं में, कि question one जो है, वो आपको अपनी hw copy में complete करना है, और question number two है, वो आपको अपनी book में ही complete करना है, अब next रलते हैं हमारी exercise, 3.4 की हो, अब 3.4 में भी वही same है, हमें कुछ नहीं करना है, addition of six digit number, अब इसमें, वो फिप्ट डिजिट थी, अब इसमें क्या हो गया, six digit में addition करना है, तो यानि 10,000 तक हमने complete कर ली थी, अब इसमें हो जाएगा, लेक तक, तो यानि आप counting कर सकते हैं, कैसे counting करेंगें, दियान दे, one, ten, hundred, thousand, ten thousand और, लेक, तो हम कैसे बोलेंगे, six leg, thirty, two thousand, hundred की place नहीं है, तो hundred के बाद क्या होगा, forty, six, यहनि six leg, thirty, two thousand, forty, six में add करेंगे, three leg, fifty, five thousand, seven hundred, twenty, three, तो यह आप add अच्छे से कर सकते हैं, तो सबसे first हमें किस side से add करेंगे, right side की first digit, यानि one से add करेंगे, तो one को add करेंगे, सबसे first six और three, दोनों तरब की first first digit यहनी one-one digit पे add करेंगे, तो six और three कितना होता है, nine, उसके बाद ten की place add करेंगे, तो four or two कितना होता है, six, उसके बाद hundred की place, hundred में एक में zero हो, एक में seven, तो 7 का 7 ही 7 हो जाएगा 1000 के प्लेस में 2 है और एक में 5 है तो 2 प्लस 5 कितना हो जाएगा 7000 हो जाएगा ऐसे ही 10,000 के प्लेस में 3 और एक में 5 तो 3 और 5 को add कर तो कितना हो जाएगा 8 तो 8 10,000 हो गया 80,000 हो जाएगा और लेक की प्लेस पर देगे एक में 6 है और एक में 3 तो 6 और 3 कितना हो जाएगा 9 तो यानि 9 लेक 87,769 यह हमारा आंसर आ जाएगा 9 लेक 87,769 तो इसी प्रकार हम exercise 3.4 भी अच्छे से complete कर लेंगे इसके 3.4 के जो वही सेम 3.3 की प्रकारिया है अब इसमें कम कर लेंगे कुश्चन 3.4 में हम जो फर्स्ट वाले कुश्चन है इसमें 8 तक दे लेके तो 8 के हम हाप कर लेते यानि 1 से लेकर D यानि 4 कुश्चन आपका लेना 3.4 के 1 जो कुश्चन है जो आप HW में करेंगे इसके A से लगाकर only D तक complete करेंगे और इसके बाद जो 2 वाला कुश्चन है वो आप अपनी बुक्स में ही complete करें तो 3.4 का 1 कुश्चन दियान दे फिर 1 कुश्चन आपका अपनी HW में करना है और HW में करने में कुश्चन करना है आपको A से लगाकर D तक only 4 कुश्चन और इसका जो 2 वाला कुश्चन है वो आपका अपनी बुक्स में ही complete करना है तो यह exercise हमारे 3.3 और 3.4 complete हो जानी चाहिए I hope कि आप complete कर लेंगे next हम 3.5 and 3.6 करेंगे तो आज की इस वीडियो में इतना सही so thank you very much